इंसानियत के साथ खड़ा होना बहुत मुश्किल काम है। पीड़ित के साथ खड़ा होना बहुत दुश्वार हो गया है। जंग को रुकवाना तो उससे भी बड़ा मुश्किल सौदा है। इस देश में जहां नफरत का बाजार गर्म है, जहां लाशों को भी हिंदू और मुसलमान के नजरिए से देखा जाना लगा हो, जिस देश में कपड़ों के रंग से लोगों की पहचान होती हो, जिस देश में आपके टिफिन में क्या है इससे ये पता चलता हो कि आप किस धर्म के मानने वाले हैं, आपके खाने, आपके कपड़े, आपके पहनावे से आपके साथ बातचीत करने का ढंग बदल जाता हो, उस देश में अगर कोई फिलिस्तीन की हिमायत में ट्वीट कर दे तो ये बर्दाश्त कैसे होगा। भारत के पूर्व क्रिकेटर Irfan Pathan, उन्होंने Gaza में जिस तरह से इजराइल की बमबारी है उसको लेकर एक ट्वीट कर दिया, एक अपील कर दी कि भाई जंग रोक दीजिए, बच्चे मारे जा रहे हैं, इंसानियत मारी जा रही है, लोगों के पास खाना है ना पानी है। आप ऐसे हालात में उन्हें खाना पानी दवाई देने की जगह उनको बम दे रहे हैं, आप अस्पतालों को गिरा रहे हैं, आप बच्चों को लहूलुहान कर रहे हैं। जंग रोक दीजिए, जंग किसी मसले का हल नहीं है। ये बात कहना Irfan Pathan को बहुत मुश्किल पड़ गया, लोगों को नागवार गुजरने लगा। वो लोग जो लगातार एक खिलाड़ी को टारगेट कर रहे हैं इस बात पर कि तुमने फिलिस्तीन की बात कैसे कह दी, आपने फिलिस्तीन के बच्चों की लाशों पर क्यों ट्वीट कर दिया। ये वही लोग हैं जो फिलिस्तीन के बच्चों की मौत पर जश्न मना रहे हैं। ये वही लोग हैं जो Gaza में हो रहे मौत के तांडव पर खुशियां मना रहे हैं। Bolta Hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। Irfan Pathan ने ट्वीट किया और पूरी दुनिया के लोगों से, यूएन से अपील की कि आप इस संघर्ष विराम को लागू कीजिए। Irfan Pathan ने लिखा कि Gaza में हर रोज 10 साल से कम उम्र वाले बेगुनाह बच्चों की जान जा रही है और दुनिया चुप है। एक खिलाड़ी होने के नाते मैं सिर्फ आवाज उठा सकता हूं, लेकिन अब बहुत हो गया है। दुनिया भर के नेताओं को एकजुट होकर मौत के इस सिलसिले को खत्म करना चाहिए। बस ये अपील Irfan Pathan के लिए एक नासूर सी बन गई। यहां तक कि गोदी मीडिया के नए तारिक फतेह दानिश कनेरिया भी बुरा मान गए। आरएसएस के स्वयंसेवक जो अपने आप को खुद बताते हैं, हेमिर देसाई, उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से लिखा, Irfan Pathan ने कश्मीरी पंडितों के साथ हुए नरसंहार पर आवाज क्यों नहीं उठाई? हमास के आतंकियों ने इजराइल के लोगों के घर में घुसकर लड़कियों को अगवा करके बच्चों और बेगुनाह लोगों को मारा था। ये शब्द हैं, ये शब्द आप पढ़िए और इन शब्दों के बीच जो अर्थ है उन्हें भी समझिए। क्या ये शब्द आतंक का समर्थन करने वाले नहीं हैं?
क्या ये शब्द फिलिस्तीनियों के नरसंहार के लिए खुश होने वाले नहीं हैं? क्या ये शब्द Gaza में गिर रही बच्चों की लाशों पर जश्न मनाने वाले नहीं हैं? जब कश्मीर में कश्मीरी पंडितों को निकाला जा रहा था, उनका नरसंहार हो रहा था, तब क्या irfanpathan इतने ही बड़े क्रिकेटर थे? क्या वो तब भी ट्विटर पर आकर किसी और मुद्दे पर बात कर रहे थे? क्या irfanpathan उस वक्त इस हैसियत में थे कि वो अपनी बात को कह सकते? irfanpathan जिस वक्त कश्मीर के लोगों का नरसंहार हो रहा था उस वक्त किन हालात में थे और क्या कर रहे थे, ये समझे बिना इस तरह के ट्वीट किए जा रहे हैं। ये बताया जा रहा है कि अभी आप बोले हैं तब क्यों नहीं बोले, आपने अब ये काम किया तब क्यों नहीं किया। तो क्या फिलिस्तीन में गिर रही लाशें इस बात से जस्टिफाई हो सकती हैं? क्या irfanpathan का एक ट्वीट इतना बुरा लगा कि फिलिस्तीन में गिरने वाली हर लाश अच्छी लगने लगी? सार्वजनिक जीवन में क्या उस वक्त irfanpathan की स्थिति वही थी जो अब है? irfanpathan की तरफ से ट्वीट पर कमेंट करने का विकल्प अब बंद कर दिया गया, क्योंकि जिस तरह की प्रतिक्रियाएँ मिल रही हैं उनको कमेंट में, वो साफ बताती हैं कि एक बीमार मानसिकता इस देश में घुल गई है। वो सिर्फ लाशें देखना चाहती है मुसलमानों की। अगर लाश मुसलमान की है तो वाहवाही मिलने लगेगी, और अगर आप उस लाश के मुजरिम को पकड़ने की कोशिश करेंगे तो आपको ट्रोल किया जाएगा। एक मुस्लिम सेलिब्रिटी का ट्वीट करना कितना मुश्किल हो गया है भारत में, आप समझ सकते हैं कि irfanpathan को किन, किस तरह के कमेंट्स का सामना करना पड़ रहा है। अब आप सोचिए कि आम भारतीय मुसलमान का क्या हाल होता होगा। irfanpathan के ट्वीट पर इस तरह के कमेंट करने वाले अधिकतर हिंदूवादी संगठन से जुड़े हुए लोग हैं या फिर बीजेपी के समर्थक हैं। आखिर जंग रोकने की अपील करना इतना बड़ा अपराध है कि आपको ट्रोल किया जाएगा? irfanpathan की देशभक्ति पर सवाल किए जाएँगे। देशभक्ति का पाठ पढ़ाने वाला गैंग वही है जो दानिश कनेरिया को अपने पलकों पर बिठाए हुए है। देश का सबसे ज्यादा सांप्रदायिक अखबार दैनिक जागरण वो लिख रहा है कि किस तरह से irfanpathan ने अपनी बात कही और irfanpathan को घेर लिया गया। बीबीसी की हेडलाइंस अगर आप देखें तो वो भी ये कह रहा है कि irfanpathan घेर लिए गए। तो irfanpathan ने क्या इतनी बुरी बात कही थी कि उन्हें घेर लिया गया? बल्कि वो लोग घिर गए, वो लोग सामने आ गए, उनकी असलियत सामने आ गई जो अब तक मौत को अच्छा बा-, मानते चले आ रहे थे, जो शांति के खिलाफ है, जो सद्भावना के खिलाफ है, जो हिंसा के साथ है, जो कत्ल के साथ है, जो बम के साथ है। irfanpathan ने क्या कुछ गलत कहा? वही स्टैंड है जो भारत सरकार का स्टैंड है। सद्भावना और शांति। भारत दुनिया में जहाँ कहीं पर भी जाता है, रिप्रेजेंट जहाँ पर भी भारत दुनिया को में करता है, वो ये कहता है कि हम बुद्ध और महात्मा गांधी के देश से आए। तो क्या बुद्ध और महात्मा गांधी का संदेश यही है कि आप बच्चों पर बम गिराइए?
क्या Irfan Pathan का सवाल करना, सिर्फ अपील कर देना, वो भी यूएन को टैग करके, इतना बड़ा जुर्म हो गया कि उनको लगातार ट्रोल किया जा रहा है। और स्थिति यह है कि Irfan Pathan को अपने कमेंट्स बॉक्स को रिस्ट्रिक्ट करना पड़ा, उसे रोकना पड़ा कि आप कमेंट नहीं कर सकते। ये पूरे देश के लिए भी एक चिंता का विषय है कि आप अपनी आवाज कैसे उठाएंगे। ये वही लोग हैं जो मणिपुर पर चुप रहे, ये वही लोग हैं जो मणिपुर में जलते घरों पर चुप रहे, ये वही लोग हैं जो मणिपुर में गिरती लाशों पर चुप रहे, क्योंकि इनके लिए सरकार सर्वोत्तम है, सर्वोच्च है। आप बीजेपी की सरकार के खिलाफ सवाल नहीं उठा सकते, आप बीजेपी की ट्रोल आर्मी के सा-, आ, सामने सवाल नहीं कर सकते।